हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
बाईस रोज बाद धरने वाले तो चले गए, लेकिन जाते जाते तबाही की दास्तानें छोड़ गए। ऑपरेशन के नतीजे में इश्तियाल में आने वाले मुजाहिरीन ने अपना गुस्सा फैजाबाद मेट्रो स्टेशन पर भी खूब निकाला। शीशे चकनाचूर कर दिए गए, टिकटिंग बूथ उखाड़ दिया गया, मुअम्मर और बीमार अफराद के लिए मुख्तस दो एलिवेटर्स, लिफ्ट्स और पब्लिक टॉयलेट्स को भी नुकसान पहुंचाया गया। फैजाबाद मेट्रो स्टेशन पर मुजाहिरीन के गुस्से की आग ठंडी ना हुई तो उन्होंने शमशाबाद और सिक्स रोड के इमरजेंसी एग्जिट्स के शीशे भी पाश पाश कर दिए। नुकसान का तखमीना अगर रकम की बुनियाद पर लगाया जाए तो मेट्रो बस अथॉरिटी को इस तोड़ फोड़ का टीका और साठ लाख रुपए तक पड़ा है, जबकि किराए की मद में साढ़े चार करोड़ से जायद का नुकसान हुआ है। मुजाहिरीन से झड़प के दौरान ज़ख्मी अफराद के इलाज मुआलजे का तखमीना लगाया जाए तो होली फैमिली और बेनज़ीर अस्पताल में अब तक सात लाख रुपए खर्च हो चुके हैं। सिक्योरिटी फोर्स आजाद कंटेनर्स और दीगर मामलात की मद में हुकूमत को ये धरना तकरीबन बाईस करोड़ रुपए का। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अहलकारों के खाने की मद में पाँच करोड़, फोर्सेस की मुंतकली पर नौ करोड़, रिहाइश की मद में साढ़े सात करोड़ और दीगर अखराजात की मद में सात लाख रुपए खर्च हुए हैं। इस धरने ने जुड़वा शहरों की खूबसूरती पर भी कालक मल दी है। सी डी ए के मुताबिक मुजाहिरीन चालीस से पचास टन कचरा भी छोड़ कर गए हैं।
अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम Spot Light. नाजरीन, धरने वाले आए, 22 करोड़ से जायद का नुकसान हुआ। उन्होंने हम सब अदलिया, मीडिया, सियासतदानों को गंदी गालियां दी, पुलिस अहलकारों को ज़दकोब किया, राह चलते मासूम शहरियों की पिटाई की। फिर हुकूमत ने एक नाकाम ऑपरेशन किया, फौज को तलब किया, फिर जाकर उन्होंने एक कंट्रोवर्शियल सालसी का किरदार और एक मुआहिदा तय पाया जिसमें हुकूमत धरने वालों के मुतालबात मानने पर मजबूर नजर आई। पाकिस्तान में आपने और मैंने बहुत कुछ देखा है, लेकिन अपनी नौयत का पहला वाकया था। धरने वालों का पहला मुतालबा के वफाकी वजीर कानून जाहिद हामिद इस्तीफा दे, पूरा हो गया। अभी भी बहुत से मुतालबात बाकी हैं। इनका एक मुतालबा ये है कि पंजाब के वजीर कानून Rana Sana Ullah धरने वालों की बनाई गई एक कमेटी के सामने पेश हो, जो अहमदियों से मुतल्लिक इनके बयान की जांच पड़ताल करे और फिर वो कमेटी जो फैसला दे, Rana Sana Ullah साहब यानी पंजाब के वजीर कानून इसको तस्लीम करें। तो आप भी सोच रहे होंगे कि इस दौरान हमारी अदालतें क्या करेंगी। वो अदालतें जहां पर सच और झूठ के फैसले सुनाए जाते हैं, वो अदालतें जहां से वुज़राए आज़मों को नाअहल किया जाता है। लिहाजा इन अदालतों के होते हुए एक मुतवाज़ी एहतसाब भी होगा। तो आइए पूछते हैं यही सवाल पंजाब के वज़ीर कानून Rana Sana Ullah साहब से। राना साहब, ये बताइए कि क्या आप इस्तीफ़ा दे रहे हैं जैसे कि आपसे मुतालबा किया गया है, या कि आप इस कमेटी के सामने पेश हो रहे हैं जो उलमा की कमेटी है, और फिर जो वो फैसला सुनाएंगे आपको मंजूर होगा?
देखें, जहाँ तक तो कमेटी का मामला है तो जिस दिन नवंबर को तहरीक लब्बैक का जब यहाँ से चला था रैली, तो उस दिन हमारे इनके साथ है वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के मुज़ाकरात हुए थे और तहरीक लब्बैक की जो मुज़ाकराती टीम थी उसके सरबराह पीर साहब जो है वो आ, उनके साथ छः सात लोग और थे और मेरे साथ जो है वो गवर्नमेंट ऑफिसर्स थे। तो बारह मुतालबात जो हैं वो उन्होंने पेश किए थे। उन बारह मुतालबात में से एक मुतालबा इस बात का था कि जो मेरा एक क्लिप चलाया गया था जिसमें ये साबित करने की कोशिश की गई थी कि शायद मैंने ये कहा है कि कादियानी जो है वो मुसलमान है। तो उसकी जब मैंने उनको वजाहत की और मैंने बताया कि ये बात बिल्कुल गलत है और ये किसी ने शरारत से ये एडिट करके जो है ये आ, क्लिप बनाया है और ये एक टॉक शो में होने वाली बात से जो है उसको जो है वो अखज़ किया गया है। तो इसके ऊपर उन्होंने अपनी इज़हार किया, लेकिन उन्होंने कहा कि ये हमारी जो मजलिस मुशावरत है तो ये क्योंकि आप इसका इजलास हम यहाँ पे तो नहीं कर सकते, तो जब हम बाकी मामलात हमारे जब तय हो के हम वापस आएंगे इस्लामाबाद से तो एक दफ़ा फिर आप दोबारा जो है वो हम इसके ऊपर जो है वो मीटिंग कर लेंगे। तो मैंने कहा कोई हर्ज। उसके बाद इन्होंने जो बाकी पॉइंट थे उनमें पंजाब से मुतल्लिक कोई तकरीबन कोई आठ पॉइंट थे।
जी, वो मेरे पास पॉइंट मौजूद है।
उन सब के ऊपर हमारी इनके साथ जो है वो जी उनके ऊपर हमारी अंडरस्टैंडिंग, उसके ऊपर जो है वो ब्रेक थ्रू हुआ, वे फॉरवर्ड जो है वो देखा गया।
नहीं, सवाल ये है कि जी जी जी।
दो पॉइंट जो थे वो वफाकी हुकूमत से मुतल्लिक थे और उनमें जो है वो सात बी और सी वो हल हो चुका था। ज़ाहिद हामिद साहब के इस्तीफ़े की बात थी, वो हमारा ये ख्याल था कि ज़फ़रुल हक साहब की कमेटी जो उससे अटैच हो जाएगी और ये मामला जो है ये रिज़ॉल्व हो जाएगा। और हमारी उस वक्त की जो आ, सोच थी वो तो ये थी कि आप आज मंडे को जा रहे हैं और आप कल मंगल को वहाँ से दुआएं खैर करके वापस आ जाएंगे और बुध को आपकी जो है वो इन इस सिलसिले में जो है आपके साथ हमारी होगी, जो कि फिर बिल आखिर जो है वो आज हुई है।
जी जी हम्म मगर राना साहब मुझे ये बताएं, आपके पास तो आईबी है, एमआई है, आईएसआई है, आपको पता ही नहीं चला कि ये इतना कुछ लेके जा रहे हैं और इनका ये इरादा था कि ये फैज़ाबाद के अंदर बाईस दिन का धरना दे के बैठेंगे, ये कैसे हो सकता है?
नहीं, इसमें देखें ये इंटेलिजेंस एजेंसीज की भी रिपोर्ट थी और मुझे भी इस बात का यकीन है कि इब्तदाई तौर पे इनका ये इरादा नहीं था और उस वक्त बात ये थी कि सात बी और सात सी, मेरी खुद हुई ज़ाहिद हामिद साहब से बात, उन्होंने कहा कि राणा साहब आप इनसे वादा कर लें, हम ये बिल ला रहे हैं और हम इस बिल की जो है उनको कॉपी दे देंगे। और बाकी उनके इस्तीफ़े वाली बात थी तो वो मैंने भी इनसे रिक्वेस्ट की, मैंने कहा कि आप इसको जो है वो राजा ज़फ़र हक साहब की रिपोर्ट से जो है वो आप इसको मुंसलिक कर दें। अगर उनकी रिपोर्ट में किसी का कसूर हुआ तो वो वो भी मामला हो जाएगा।
नहीं, मगर कहीं ना कहीं तो ब्रेकडाउन हुआ ना राणा साहब। सवाल ये है कि फिर फैजाबाद के अंदर उन्होंने 22 दिन का धरना दिया, 2 नवंबर का को आपने ये ये मेरे पास है आपकी एग्रीमेंट जो आपने साइन किया था, उसके बावजूद जो है वो ये कहते हैं कि जी हुकूमत जो है इस एग्रीमेंट के ऊपर पूरी नहीं उतरी, उनका वक्त जो था वो मुकम्मल हो गया, उसके बाद हमने ये फैसला कर लिया कि हम के अंदर ही धरना देंगे।
नहीं हुआ नहीं, देखें जो नहीं देखें बात ये प्रेमा फशाई हो
अब बहुत सारे सख्त सवालात सामने आएंगे, मगर मैं फिर से वो सवाल रिपीट करूंगी। उनका है और जो मुआहिदा हुआ है राणा साहब, राणा साहब जो मुआहिदा हुआ है उसके तहत आप एक उलमा की कमेटी के सामने पेश होने जा रहे हैं, इस पे मुझे हाँ या ना का जवाब चाहिए आपसे।
नहीं, मैं पहले पहले ये बात मुकम्मल होने देना। नहीं देख देखें मेरी बात नहीं एक देखें, मैंने जिस तरह से उनकी बात हुई थी वो मैंने बात आपके सामने जो है वो बयान कर दी है। जो बात हुई है उससे हमें पीछे नहीं हटना चाहिए। इसके अलावा वो अपने तौर पे क्या सब के ऊपर मुझे कोई सरोकार नहीं है। मैं ये अर्ज़ कर दूं कि जब ये वहाँ पे गए हैं, इनका इरादा वहाँ पे इतना धरना देने का नहीं था। हुआ वहाँ पे ये कि वहाँ पे ज़ाहिद हामिद साहब के इस्तीफ़े पे डेडलॉक हो गया, इत्तफाक से राजा ज़फ़र हक साहब की रिपोर्ट भी लेट हो गई और फिर बीच में कुछ और कुव्वतें जो है वो शामिल होती गई और ये मामला जो है वो बिगड़ता गया।
जाहिद हामिद के जो रेजिग्नेशन है इस्तीफे पे डेडलॉक क्यों हुआ?
देखिए, ये डेडलॉक जो है ये पिछले संडे को भी मैं इस्लामाबाद गया था और वहाँ पे फिर दोबारा तहरीक लब्बैक के मुज़ाकराती जो टीम है उसके साथ हमारे तीन सेशन हुए, दो दो तीन तीन घंटे हम बैठे। एक सेशन में ज़ाहिद हामिद साहब भी वहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने भी अपने मुतल्लिक जो है वो सारी बात की और उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल गलत है कि जो मेरे मुतल्लिक ये बात की जाती है कि शायद मेरा मेरी फैमिली में कोई कादियानी है या मेरी ऐसा मसला है।
नहीं, मैंने आपसे पूछा था डेडलॉक क्यों हुआ, चूंकि वक्त की किल्लत होती है और बहुत सारे सवाल आपके सामने रखने, डेडलॉक की वजह क्या थी?
देखिए, वो यही वो यही हुई कि एक तरफ ये मौक़िफ़ था कि राजा ज़फ़रुल हक साहब की रिपोर्ट आने से पहले इस्तीफ़ा दिया जाए, रिपोर्ट में अगर ज़ाहिद हामिद साहब क्लियर हों तो वो दोबारा ओथ ले लें। दूसरी तरफ ये मौक़िफ़ था कि ज़ाहिद हामिद साहब जब तक रिपोर्ट ना आ जाए और उस रिपोर्ट में उनके मुतल्लिक़ कोई बात ना हो तो ये इस्तीफ़ा प्रेशर देना जो है वो असूली तौर पे गलत है।
जाहिर है ये हुकूमत का मौक़िफ़ होगा, मगर मगर राना साहब, जाहिद हामिद साहब ने इस्तीफ़ा दिया।
इस बात के ऊपर जो है वो डेडलॉक हुआ।
मैं आपसे वही सवाल जो मैंने शुरू में किया था फिर से दोहराऊंगी, क्या आप उलेमा के पैनल के सामने पेश होने के लिए तैयार हैं? चूंकि इस मुआहदे के मुताबिक जिसके अंदर सबके सिग्नेचर पे वफाकी वज़ीर दाखिला अहसन इकबाल साहब का भी सिग्नेचर है, यहाँ पे वफाकी सेक्रेटरी दाखिला का भी सिग्नेचर है और मेजर जनरल फैज़ हमीद का भी सिग्नेचर है, क्या आप उस कमेटी के सामने जा रहे हैं, हाँ या ना?
नहीं वो नहीं हाँ ये ये मुआहदा जो जिसकी आपने बात की है कि ये दस्तख़त हैं, उस मुआहदे में किस शिक में ये बात लिखी है बताएं ज़रा।
जी मैं आपको पढ़ के सुना देती हूँ। वफाकी वज़ीर कानून, मैं आपको ये पढ़ के सुना देती हूँ, इधर मेरे पास है, ठीक है, ये मैं सुनाती हूँ।
जी सुनाएं।
जो पहला उन्होंने कहा है वो ये है कि एक क्लेरिक्स का बोर्ड होगा जिसके अंदर पीर मोहम्मद अफजल कादरी साहब होंगे और वो ये तहकीकात करेंगे आपके बयान के ऊपर और पूछेंगे आपसे कि ये आपने बयान कैसे दिया, और फिर जो भी उसका नतीजा निकलेगा उसके तहत आप कोई भी जो इंक्वायरी होगी या कोई भी फैसला होगा वो आपको सुना दिया जाएगा और आपको कबूल होगा। और इस इसके अंदर उन्होंने शिक नंबर छः के अंदर कहा है कि हुकूमत पंजाब से जो भी हमारे नुकात पर इत्तफाक हो चुका है इन पर मनोअन अमल दरामद होना चाहिए, और ये अटैच्ड है कॉपी उसके साथ।
नहीं नहीं सुन लेना मेरी बात, घुमाना फिराना तो नहीं ना चाहिए हमें। ये मुआहदा जो है ये आपके सामने पड़ा है, इसकी कॉपी मेरे पास भी है। जो आप ये मुझे पेशी और ये बोर्ड और ये ये कहाँ पे लिखा है बताएं ज़रा, मैं भी पढ़ लूँ उसको।
नहीं, ये जो आप कह रहे हैं ये स्टेट बैंक पाकिस्तान वालों ने भेजी है, ये हम किसी मीडिया रिपोर्ट से कोट नहीं कर रहे।
वो भाई देखिए स्टेटमेंट की देखें ना भाई, बात नहीं, बात ये है ना कि ये नहीं सुन लेना, नहीं सुन लें सुन लें, मैं वो बात कर रहा हूँ जो हमारी उनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग हुई थी, वो बात मैंने पूरी तफसील के साथ बता दी है।
चले आप इसको रिजेक्ट करते हैं, आप इसको रिजेक्ट करते हैं।
मैं उस बात के ऊपर बिल्कुल जो है मैं खड़ा हूँ।
राना साहब, राना साहब इस वक्त
अगर वो मेरे मेरा जो सुन लेना मेरी बात, वो मेरे जिस बयान की बात कर रहे हैं, मैंने तो उसकी वजाहत जो है वो कोई तीस मरतबा की है। मैं अब भी उसकी वजाहत जो है वो पचास मरतबा करने को तैयार हूँ।
अच्छा
उसकी वजह कि वो बात गलत है, मैंने ये कहा ही नहीं है और उसको तोड़ मोड़ के जो है वो बयान किया गया है, उससे उसकी वजाहत के वो भी कहे मैं वो करने को तैयार हूँ।
अच्छा, तो इस वक्त इस वक्त जो तहरीक लब्बैक यार के अशरफ आसिफ जलाली साहब हैं, राना साहब, जो बाहर धरना दिए बैठे हैं पंजाब असेंबली के बाहर, वो आपके इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं।
जी, मेरा उनके धरने से कोई तल्लुक है। जो मुआहिदा वहाँ पे हुआ है इस्लामाबाद में, जिसके नतीजे में तमाम धरनों ने ख़त्म होना था, ख़त्म हुए हैं, ये आपके सामने पड़ा है। और इस मुआहदे को करने वाले या इस मुआहदे को की की ज़मानत देने वाले और ये धरना जाने, ये उनका काम है कि इसके ऊपर अमल दरामद करें, मेरा ऐसे कोई सरोकार नहीं है।
हम्म। अच्छा, अगर इस वाले मुआहदे के ऊपर आ जाएं कि जी तीस दिन के अंदर राजा ज़फ़रुल हक की जो कमेटी की रिपोर्ट है वो मंजर आम पे हुकूमत लेके आए, क्या हुकूमत उसको फॉलो करेगी?
मेरा तो ख्याल है कि शायद ये रिपोर्ट जो है वो अब आ चुकी है, उसका कुछ रिपोर्ट मैंने
हुई है ना राना साहब, ऑफिशियली जो है वो सामने आएगी।
और हाँ, बिल्कुल आएगी, बिल्कुल आएगी वो रिपोर्ट जो है वो। हम तो ये चाहते रहे हैं और इस बारे में राजा ज़फ़रुल हक साहब से ये रिक्वेस्ट भी की जाती रही है कि आप इस रिपोर्ट को जल्द लाएं, लेकिन उन्होंने कहा कि जी मुझे अपना टाइम दें, मैं इस बारे में जो है वो पूरी तरह से जो है वो तसल्ली करके ये रिपोर्ट जो है वो दूंगा। तो इसके ऊपर आपके इल्म में होगा कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने जब ये कमेटी बनाई थी तो उन्होंने तो तीन दिन का कहा था, तो अब तो तीस दिन हो गए हैं, तो इसलिए ये अब अगर मज़ीद अभी तीस दिन है तो ये रिपोर्ट होपफुली ज़रूर आनी चाहिए।
एक और मुतालबा भी उन्होंने किया है, उन्होंने कहा है कि जितने धरने वाले हिरासत में लिए गए हैं उनको एक से तीन दिन के अंदर रिहा करना चाहिए। तो अब हुकूमत का क्या फैसला होगा?
वो वो हमने रिहा कर दी, वो हमने रिहा कर दिए हैं।
तो इस वक्त कोई भी धरने वाला आपकी हिरासत में नहीं है, पंजाब हुकूमत की हिरासत में नहीं है,
आज जो है जी, पंजाब हुकूमत ने जितने लोग नज़रबंद किए थे उन सबको रिहा कर दिया गया है। जो लोग मुकदमात में अरेस्ट हैं उनका जो है वो वो बेल पे रिहा होंगे। उसका जो भी एक अदालती प्रोसीजर है वो हुकूमत के बस की बात नहीं है, वो उसमें जो है वो अदालत जो है वो ज़मानत ले के ही जो है वो रिहा करती है। तो वो आज वज़ीर आला पंजाब ने जो है वो इस दौरान जितने भी लोग गिरफ़्तार हुए उन सब की रिहाई का हुक्म दे दिया है और होपफुली वो रिहा या हो चुके होंगे।
सिवाय उनके जो एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत जिनको हिरासत में लिया गया है।
नहीं, मैं ये बात कर रहा हूँ जो लोग नज़रबंद थे थ्री एम पी ओ में, जो मुकदमा दर्ज हुआ ना वो किसी के टेररिज्म एक्ट में हुआ या किसी और दफ़ा में भी हुआ है, उसको रिहा गवर्नमेंट नहीं कर सकती।
जी,
उसको रिहाई जो है वो बाकायदा अदालत ही करेगी, वो अदालत का ऑर्डर चाहिए उसमें।
इस मुआहदे के अंदर ये भी हुकूमत ने अग्री किया कि जो वफाक की हुकूमत है और पंजाब की हुकूमत है, जो भी इस वक्त का नुकसान हुआ है वो भी पुर करेगी। तो ये कहाँ से पैसे आएंगे राना साहब?
ये कौन सा नुकसान है?
ये नुकसान जो मेट्रो बस को किया, जो मुजाहिरीन ने नुकसान किया, उसकी बात कर रही हूँ।
देखिए वो नुकसान, अब आपका क्या ख्याल है, नहीं सुन लेना, आप क्या ख्याल है कि जो वहाँ पे मेट, मेट्रो के रूट पे तोड़ फोड़ हुई है तो क्या हुकूमत जो है वो उसको रिपेयर नहीं करेगी?
तोड़ फोड़ जो हुई। जी जी। हम्म।
वो सहूलत अवाम के लिए है और वो अवाम के लिए उस सहूलत को जारी नहीं रखा जाएगा।
नहीं, की गाड़ियां तोड़ी गई, उनके शीशे तोड़े गए, क्या उनको भी हुकूमत कॉम्पनसेशन देगी?
नुकसान क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये तो बदकिस्मती है। देखें, बात यह है कि एक आम शहरी का भी अगर नुकसान हुआ है तो जहाँ तक आप मुझसे पूछते हैं तो मैं तो समझता हूँ कि उन लोगों को भी जो है वो कंपनसेट किया जाना चाहिए। और आपके इल्म में होगा कि जब एक दफ़ा खाके वो डेनमार्क वाला जो मामला हुआ था तो उस वक्त एक जुलूस निकला था, वो भी ख़त्म नबूवत से मुतल्लिका था।
जी।
यहाँ पे कुछ तीन सौ या इससे ज़्यादा शायद मोटरसाइकिलें जो है वो जला दी गई थी, वो सारे गरीब लोग थे।
जी।
तो उस वक्त भी जो है वो हुकूमत ने उनमें से काफ़ी लोगों को जो है वो कंपनसेट और उनको जो है वो
राना साहब, एक और मुतालबा भी है, वो ये है कि 25 नवंबर 2017 को जो एक्शन लिया गया मुजाहिरीन के खिलाफ, उसके ऊपर एक कमेटी बनाई जाएगी और वो कंसेंसस के साथ बनाई जाएगी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों के साथ, और फिर उसके अंदर जो फाइंडिंग्स आएगी उनकी तहत उन लोगों को सज़ा मिलेगी जिन्होंने गलत एक्शन लिया। क्या हुकूमत कमेटी बना रही है इस हवाले से?
देखें, ये वफाकी हुकूमत से मुतल्लिक है क्योंकि ये मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर कोई इस किस्म की कमेटी बनाने का इख्तियार रखती है और वो जब कमेटी बनाएगी तो उसके टर्म ऑफ रेफरेंस बनेंगे। वो टर्म ऑफ रेफरेंस में ये डिसाइड होगा, क्योंकि जहाँ तक इस ऑपरेशन का तल्लुक है जो उस दिन हुआ, मुझे मेरी इंफॉर्मेशन है उसमें मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की पूरे जो है वो परमिशन मौजूद थी, बल्कि वो ऑर्डर जो है वो ऑपरेशन का उसके अदालत आलिया की बैकिंग भी हासिल थी।
हम्म। दूसरी तरफ Rana Sana Ullah साहब, आपके मुज़ाकरात इनके साथ चल रहे हैं और इस बात पे चल रहे हैं कि लाउड स्पीकर के ऊपर जो बैन है उसको लिफ्ट कर दिया जाए। क्या पंजाब हुकूमत इस ये करने जा रही है?
नहीं, लाउड स्पीकर के ऊपर बैन नहीं। लाउड स्पीकर हर मस्जिद के ऊपर है और लाउड स्पीकर हर जलसे में हर जगह पे जो है वो इस्तेमाल होता है। उसमें पोजीशन ये है कि पंजाब में हमने एक कानून के तहत जो है वो मस्जिद में लाउड स्पीकर की जो तादाद है उसके ऊपर पाबंदी लगाई है, जबकि ये पाबंदी जो है वो बाकी किसी दीगर सूबे में या वफाक में। उलमा का ये एक बड़ा पॉपुलर डिमांड है कि जी जब सारे मुल्क में नहीं है तो आप जो है वो इस डिमांड को जो है ना आप भी चारों अतराफ़ जो है वो लाउड स्पीकर का इस्तेमाल जो है ना ताकि अज़ान की आवाज़ चारों अतराफ़ जाए।
तो ये डिमांड आप मान लेंगे?
हमारे इनके साथ इससे पहले के भी पहले भी हमारे इनके साथ मुज़ाकरा चल रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि सिर्फ अरबी खुतबा और अज़ान उसके लिए लाउड स्पीकर का इस्तेमाल किया जाए और बाकी किसी भी मामले में लाउड स्पीकर का इस्तेमाल जो ऊपर लगे हैं मस्जिद के वो ना किए जाएँ और जो अंदर जो इनसाइड माइक होता है या स्पीकर लाउड स्पीकर होता है उसका इस्तेमाल किया जाए। इसकी मॉडलिटीज़ जो हैं वो बैठ के तय हो सकती हैं और इसमें उनके नुक्ता नज़र को जो है वो अकोमोडेट किया जा सकता है।
ठीक है, इधर हमने लेना है एक छोटा सा वक्फा, फिर वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। अभी भी बहुत सारे सवालात हैं जो धरने के बाद जिन्होंने जन्म लिया है उनके जवाब ढूंढेंगे Rana Sana Ullah. वक्फा, वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। Welcome back नाजरीन। राना साहब, अभी भी बहुत बड़ा अबहाम है कि हमारे इत्तलात के मुताबिक नौ लोग हलाक हुए हैं और हमें ये भी कुछ सोर्सेज बता रही हैं कि शायद इसके अंदर दो पुलिस अहलकार भी हलाक हुए हैं। ये आप कंफर्म करें कि एग्जैक्टली टोल क्या था, डेथ टोल?
जी, मैं कंफर्म करता हूँ और इस में जो तहरीक लब्बैक की मुज़ाकराती टीम है आज, क्योंकि उनके साथ हमारी मीटिंग हुई है, मैं उनकी भी यही इन्फॉर्मेशन है कि छः हलाकतें हुई हैं रावलपिंडी में और एक हुई है पिंडी भट्टियाँ में।
हम्म
वो जो डीएसपी जो है वो वाक़या हुआ था कि उसके ऊपर जो है वो उनका झगड़ा हो गया था वहाँ पे बैठे लोगों से।
हम्म
तो इसके अलावा इसको नौ कहना, इसको जो है वो तेईस कहना, इसको चालीस तक भी ये बात गई है, ये बिल्कुल गलत है और इसमें कोई सदाकत नहीं है।
और दूसरी तीन इन्होंने पुलिस अहलकारों को ज़दकोब करके किडनैप करके लेके गए थे, उनके ऊपर टॉर्चर भी किया गया था। क्या हुकूमत पाकिस्तान उनके खिलाफ एक एफआईआर दर्ज करेगी? चूंकि हमारी इत्तलात के एफआईआर में नामालूम अफराद का नाम आया है।
देखें, उसमें जो लोग मिसिंग थे तो वो लोग जो है वो अब किडनैप हुए या किस तरह से मामला हुआ, जब वो वापस अब आ गए हैं, बल्कि आ गए थे उसी रोज़ ही, तो वो जो आके बयान देंगे तो उस बयान के मुताबिक कार्रवाई होगी।
अच्छा, बयान तो वैसे वो दे चुके हैं, उन्होंने बताया है कि उनके साथ क्या हुआ, मगर इस वक्त एफआईआर जो दर्ज हुई है वो नामालूम अफराद के नाम पे हुई है। राना साहब, मुझे ये समझाने की आप कोशिश करें, चूंकि लोग ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि ये सारे लोग फैज़ाबाद के इन्होंने धरना कर लिया, फिर आप लोग एक ऑपरेशन करते हैं जो इतना नाकाम होता है। हमें बताया जा रहा था कि जी टीयर गैस जो फेंकी जा रही थी वो हवा का रुख किसी और तरफ था और वो वापस पुलिस वालों के ऊपर आके लग रही थी। तो ऑपरेशन में गलत हुआ कहाँ? आपने कुछ तो अजाला किया होगा ना कि कहाँ आप गलत।
देखें, किसी भी जो है वो एहतजाज को या जो भी एक एजिटेशन की सूरत हाल हो, उसको रोकने के लिए एक ताकत का जो इस्तेमाल है उसका एक यानी लेवल होता है।
हम्म। हम्म।
अब वहाँ पे आपने जितनी पुलिस भेजी थी उनको ये इंस्ट्रक्शन थी कि उनके पास कोई फायर आर्म नहीं होगा, उनके पास सिर्फ स्टिक होगी और किसी तरह से भी जो है वो कोई कैजुअल्टी जो है वहाँ से नहीं होनी चाहिए, उसको अवॉइड किया जाना चाहिए।
हम्म।
और आप वो जो है वो किसी यानी हलाकत के बगैर जो है वो इस ऑपरेशन को कामयाब करें।
राणा साहब, I am trying to figure out where did you go wrong.
अब आप देखें, नहीं, उसमें किसी जगह पे भी कोई रॉन्ग नहीं था। मामला ये है कि इस जो फोर्स का लेवल था वो लेवल जो है वो वो नहीं था जो कि वहाँ उस ज़रूरत थी, और उस फोर्स को लेवल करना जो है वो गवर्नमेंट भी अफोर्ड नहीं कर रही थी। उसकी वजह कि बहुत सारी ताकतें जो है वो इस चक्कर में थी कि गवर्नमेंट जो है वो यहाँ पे जो है ना वो किसी न किसी तरह से फंस जाए। अब देखें, रियासत सिर्फ गवर्नमेंट का नाम नहीं होता, रियासत में सिविल सोसाइटी भी है, रियासत में मीडिया भी है, रियासत में सियासी है, रियासत में मेंबर्स पार्लियामेंट भी हैं, रियासत में अदारे भी हैं। जब सबकी कोशिश हो कि एक ऐसा जाल बुना जाए और गवर्नमेंट को इसमें फांसा जाए तो वो गवर्नमेंट वहाँ पे कैसे कामयाब हो सकती है?
नहीं, मगर फिर सालसी का किरदार तो फौज ने किया ना राणा साहब, जो जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब हैं, पूछा है और वो बड़े बरहम हैं इस बात पे, उन्होंने कहा कि कैसे फौज ने सालसी का रोल अदा किया, तो आप लोगों ने कबूल भी किया, तो उस वक्त आप मुझे ये समझाइए कि आप सबका नाम उसके ऊपर है, तो आप लोगों ने जब फौज को, आप इस पे आमादा थे कि फौज सालसी का रोल अदा करेगी, चूंकि आज की खबर ये है कि नवाज शरीफ साहब अहसन इकबाल साहब के ऊपर इस बात पे बड़े बरहम हैं।
गवर्नमेंट वहाँ पे कैसे ऑपरेशन को जो है वो कामयाब कर सकती है? नहीं तो ये चलें, मुझे आप मुझे आप ये बता दें, देखिए, मुझे आप ये बताएं कि इसमें सालसी हुई क्या है? यानी ये मुतालबा तो उनका जो है, नहीं सुन लेना मेरी बात, मैं आ, आप नहीं सुन ले भाई,
राणा साहब, आपको वो फौज के हक में नारे मार के यहाँ से चले गए, फौज को आपने बुलाया, फौज ने एक मुआहिदा किया जो जस्टिस शौकत सिद्दीकी की कोर्ट पे सामने आया, तो ये अगर सालसी का रोल नहीं है तो फिर और क्या है?
बात नहीं सुन सुन लेना। उनका एक ही मुतालबा था पिछले पंद्रह दिन से कि ज़ाहिद हामिद साहब का इस्तीफ़ा दें, एक हम अपना धरना जो है ना वो उठा लेंगे। पिछले मंगल को जो हमारी उनके साथ पंजाब हाउस में मीटिंग हुई है, उन्होंने कहा कि जी ज़ाहिद हामिद साहब इस्तीफ़ा दें, हम लिख के देते हैं कि ज़ाहिद हामिद साहब का कोई कसूर नहीं है, कोई इनके ख़िलाफ़ फतवा नहीं है, कोई इनके ख़िलाफ़ बयान नहीं है।
हम्म
कल आ जाए राजा ज़फ़र हक साहब की रिपोर्ट, वो सिगना हो, परसों ये दोबारा हल्फ उठा लें।
हम्म
तो अब इस्तीफ़ा ही हुआ ना, सालसी इसमें कौन सी हुई है?
अच्छा, अगर आगे बढ़े तो हम ये भी सवाल जस्टिस शौकत सिद्दीकी कि आप हमें ये बताइए कि इनका खाना पीना कहाँ से आ रहा था, इनको जो वेपन्स थे वो टीयर गैस थी, इनके पास असला था, वो कौन प्रोवाइड कर रहा था? अब आपने कुछ तो तहकीकात की होगी, अब कुछ दिन हो गए हैं कि धरना ख़त्म हो गया है, आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है इस हवाले से?
इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। वो बस किसी नामालूम जगह से उनका खाना आ रहा था, वहीं से उनको सारा कुछ मिल रहा था। और उस बारे में आ, हमारी जो एजेंसीज़ हैं वो वो बिल्कुल ब्लैंक हैं, कोई उन्होंने रिपोर्ट नहीं किया। अब अदालत में जो रिपोर्ट पेश होगी उसमें पता चलेगा। हमारी इंफॉर्मेशन के मुताबिक जो है किसी को भी जो है वो ये नामज़द नहीं किया गया कि फ़लाँ जगह से या फ़लाँ आदमी या फ़लाँ सोर्स जो है वो इनको असला या वो टीयर गैस या खाना प्रोवाइड कर रहा था।
राणा साहब, आपके पास इतनी भी इंटेलिजेंस नहीं है कि इनके पास खाना का था?
जो उनका अपना मौक़िफ़ है
अगर ये रिपोर्टर्स को पता है तो फिर आपकी एजेंसीज को क्यों नहीं पता?
तो रिपोर्टर्स ने अभी तक बताया तो नहीं है।
रिपोर्टर्स ने इसलिए नहीं बताया क्योंकि उनका काम तो राणा साहब ये ये जो काम है ये एजेंसीज का काम है।
किसी किसी ने नहीं, बड़ी बात सुने ना, नहीं तो फिर सिर्फ ये कह देना कि ये उनको पता है, ये तो कोई बात ना हुई।
अच्छा, मैं आपको अब ऑन एयर तो नहीं बता सकती कि क्या, बहरहाल मैं हैरान हूँ मैं हैरान हूँ कि पाकिस्तान की एजेंसीज जिसका टैक्स पेयर्स इतना ज़्यादा पैसे दे, उनको अभी तक नहीं ये पता चला कि असला कहाँ से आया।
जो जो तहरीक लब्बैक वाले लोग हैं वो कह रहे हैं कि जी हमारा वहां पे अपना इंतजाम था।
अगर आगे बढ़े तो एक ऑडियो टेप राणा साहब लीक हुई थी,
तो मैं मैं सुन लेना, सुन ले, जवाब सुन लेना।
सुनाए।
मैं इस बात पे हैरान हूं कि तमाम रिपोर्टर्स को पता है और किसी रिपोर्टर ने अपनी जो है वो रिपोर्ट में ये बयान नहीं किया।
तमाम रिपोर्टर्स को पता है, मगर अब किस लिए बयान नहीं किया वो आपको भी पता है। मगर एक ऑडियो टेप जो है उसके बारे में जस्टिस शौकत सिद्दीकी ने आपसे एक जवाब मांगा है, वो ऑडियो टेप मैं आपको सुनाई देती हूँ, सुनाइए।
साकिब यार, वो ये चीज़ें इतनी सिंपल नहीं होती जितनी नज़र आती हैं, और ख़ास तौर से जो ये मैनिपुलेशंस करते हैं ना पॉलिटिशियंस, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड किस्म की मैनिपुलेशंस होती हैं। उनको समझना जो है वो बहुत मुश्किल काम होता है। They want to drag in everybody. और अब कोर्ट को तो वो ले आए बीच में कि जी हमें तो कोर्ट ने कहा था कि जी इनको मारो, ताकि वो जो गुस्सा लोगों का वो कोर्ट की तरफ कुछ डाइवर्ट हो जाए। इस पे बहुत सारी इंटेलिजेंस न्यूज़ थी हमारे पास। सफदर की तीन दफ़ा इनसे मीटिंग हुई थी इस धरने से पहले, और उनको कहा गया था कि आप आएँ, आपका जितना भी खर्चा होगा वो हम पे करेंगे। आज से दो दिन पहले जब उन्होंने अपना बिल दिया पचास करोड़ रुपए का, उन्होंने कहा पचास करोड़ रुपए हमारे खर्च हो गए, तो गवर्नमेंट ने कहा कि नहीं, ये आपका जो है इस पर पौने पाँच करोड़ रुपए खर्च हुए, हम वो आपको देने के लिए तैयार हैं। और वो भी इन्होंने गवर्नमेंट में उन्होंने लीगल तरीके से तो नहीं देना था, उन्होंने अंडर हैंड तरीके से देना था, but they were insisting on fifty crore rupees के नहीं आप पचास करोड़ रुपया दें तो हम ये नेगोशिएशंस को कंक्लूड करते हैं एंड will go back.
ये सही बात है कि इस तरह के पैसे ऑफर किए जा रहे थे धरने वालों को। ये वीडियो जो ऑडियो है ये वायरल हुई है और शौकत सिद्दीकी ने आपसे एक जवाब तलब किया है कि ये कहाँ से आई, किसकी है।
नहीं, इसकी कोई आइडेंटिफिकेशन हुई है कि ये कौन साहब बात कर रहे हैं?
जी, इसकी आइडेंटिफिकेशन जो जस्टिस शौकत सिद्दीकी है उन्होंने आपसे मांगी है, हुकूमत पाकिस्तान से मांगी है, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी से मांगी।
बहरहाल इसमें गए और उसके बाद कैप्टन सफदर साहब का नाम है, तो मैं समझता हूँ कि अदालत आलिया को या मोहतरम जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब को इसकी जो है वो इंक्वायरी जो है वो प्रोबिन जो है वो इसका होना चाहिए। और जो ये साहब बात कर रहे हैं या तो इनके पास एविडेंस होगी।
तो कैप्टन सफदर साहब के ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए, कैप्टन सफदर साहब के ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए।
देखें, बात नहीं, इस मामले पे इंक्वायरी होनी चाहिए।
अच्छा, इस मामले पे इंक्वायरी होनी चाहिए।
यानी बात यह है कि ये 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 जो कहा जा रहा है कि जी पचास करोड़ रुपए गवर्नमेंट ने देना था, उन्होंने लेना था, तो इसकी इंक्वायरी जो है वो तहरीक लब्बैक के लोगों से भी होनी होनी चाहिए कि क्या उनका कोई पचास करोड़ रुपए का या पाँच करोड़ रुपए का किसी के साथ कोई तनाज़ा हुआ है। जो है इनसे इन, इन, इनसे कहा, कहा जाना चाहिए कि अपनी ये एविडेंस पेश करें।
चलें, ये तो आपने बताना है जज जज को कि ये साहब कौन है।
इस तरह की
राना साहब, एक और पूछूंगी, हमने वीडियो देखी थी डीजी डीजी रेंजर्स पंजाब की, वो पैसे बांट रहे थे धरने वालों को, उन लोगों को जो रिहा हुए थे। क्या ये हुकूमत ने उनको अथॉरिटी दी थी कि वो एक हजार के जो रुपए थे ये उनको बांटे?
देखिए, मैं तो ज़ाती तौर पे इस बात को समझने से कासिर हूँ कि ये जो मुआहदा किया उसमें वो आखिरी पैराग्राफ जो है वो chief chief of army staff के मुतल्लिक दिया गया, जो वहाँ पे सिग्नेचर है जनरल साहब के। और ये काम जो है अगर ये सही है, अगर ये ऑडिटेड नहीं है, ये अपना जो क्लिप है, तो इसकी ज़रूरत क्या थी? एक जनरल को जो है वो ये उसका कोई बटमैन या उसका कोई जूनियर जो है वो ये काम कर सकता था इन सीवीज़, उनको बावर्दी पोजीशन में ये काम करने की। अब ये बात मेरी तो समझ से बाहर है। आप इस बारे में या तो वो ख़ुद वजाहत करें या वो D G I S P R बात करें।
नहीं, मगर साहब आपकी समझ से क्यों बाहर है? क्योंकि इसके ऊपर वफाकी वजीर दाखिला अहसन इकबाल के सिग्नेचर हैं, उन्होंने इसको साइन किया हुआ है, वो फेडरेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, आपकी हुकूमत को रिप्रेजेंट करते हैं।
नहीं, मैं मैं तो मैं ये पैसे मैं रिहा होने वाले लोगों को तकसीम की मैं बात कर रहा हूँ। बाकी जो मुआहदा है वो तो अपना अहसन इकबाल साहब ने बड़ा दो टोक अंदाज में कहा है कि जी बिल्कुल ये कोई मेरे लिए पसंदीदा अमल नहीं था, लेकिन मैंने in the larger interest of the country जो है वो मैंने किया है।
आपको लगता है कि ऐसे आपको ये मुआहिदा करना चाहिए था, चूंकि बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि हुकूमत ने लब्बैक पाकिस्तान के सामने अपने घुटने टेक दिए?
देखिए, जब उनका एक मुतालबा जो था उसको तस्लीम किया गया तो अब आप आप उसको जो है वो अपने अल्फाज तरह किसी तरह से भी उसको जो है वो एक्सप्लेन कर सकता है, लेकिन ये तहरीक लब्बैक नहीं, इसके साथ तमाम लोग शामिल थे, अपोजिशन शामिल थी, सियासी जमातें शामिल थी और सारे लोग शामिल थे। तो ये आप समझें कि अगर सब के सब एक तरफ थे तो फिर वहाँ पे हुकूमत ने जो है वो अगर कंसीड नहीं करना तो फिर और क्या करना था हुकूमत ने।
मगर बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपने अपनी हुकूमत का जो डेथ वारंट है वो साइन किया। हमने देखा कि मियां नवाज शरीफ साहब भी किस तरह नाराज़ थे अहसन इकबाल साहब से। ये बताइए राना साहब, जुम्मे के दिन भी कहा जा रहा है एक और धरना होगा इस्लामाबाद के अंदर, हामिद रजा साहब ने भी ऐलान कर दिया है कि वो धरना करने आएंगे, तो क्या उनको इजाज़त दी जाएगी?
देखिए, ये तो रियासत का फ़ैसला होगा और रियासत का फ़ैसला जिस तरह से मैंने कहा कि उस फैसले में नहीं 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 बिल्कुल नहीं है गवर्नमेंट रियासत जी नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है।
रियासत आप हैं राना साहब, आप रियासत हैं, आप वज़ीर कानून राना साहब, आप वज़ीर कानून पंजाब नहीं हैं
मैं सब मैं जी मैं मैं लेकिन मैं रियासत नहीं हूँ, मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का हिस्सा हूँ, फेडरल गवर्नमेंट है जी, रियासत का वो हिस्सा है लेकिन पूरी रियासत नहीं है।
तो वो रियासत का हिस्सा नहीं है,
रियासत में जो है वो और भी उसमें जो है वो और भी अनासर हैं, उसमें और भी जो है वो चीज़ें हैं। अगर कलेक्टिव डिसीजन होगा तो सवाल ही पैदा नहीं होता, कोई भी कुछ नहीं कर सकता।
तो क्या रियासत के सारे अनासर एक पेज पे नहीं है सर?
और अगर कलेक्टिव डिसीजन नहीं होगा, जी नहीं है, बिल्कुल नहीं है <laughs> जी, इस मामले में एक पेज पे नहीं थे।
आप किसके
आप सुने ना, आप आप नहीं, आप चलें बाकी छोड़ें, आप जो चीज़ें बज़ाहिर है ना उनकी बात कर लेते हैं ना, जो चीज़ें पर्दे के पीछे हैं उनके ऊपर तो कोई एविडेंस चाहिए। आप सियासी जमातों को देख लें, वो कहाँ पे थी,
नहीं, सियासी जमातों से अलग होके मैं आपसे, चूंकि लोग बहुत इस्लामाबाद के अंदर जुम्मे को इजाजत होगी मजहबी जमातों को धरना करने के लिए इस्लामाबाद में, राना साहब आपकी क्या मालूमात हैं, आप इजाजत देंगे लाहौर से लोग आए?
वो क्या कह रही थी? जी इस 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 बारे में मेरी कोई नहीं, मुझे मुझे इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कोई इस किस्म का जो है वो धरना जो है वो किसी ने अनाउंस किया है या कोई प्लान हो रहा है, मेरे मेरे इल्म में नहीं है ये बात।
Rana Sana Ullah साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और आपने Rana Sana Ullah साहब की बातें सुनी। धरने के हवाले से कुछ सवालात के जवाब मिल गए, कुछ सवालात के जवाब हम ढूंढते ही रहेंगे। नाजरीन, खुदा हाफिज़।